हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel target teacher exam study पे। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे Reet 2017 paryavaran adhyayan EVS का पेपर। तो दोस्तों चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, दोस्तों चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, साथ में वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए और अपने दोस्तों को शेयर करिए। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न है राजस्थान का राज्य पक्षी कौन सा है? ऑप्शन है आपके पास में गोडावण, मोर, गिद्ध, सारस। तो दोस्तों यहाँ पे आपका ऑप्शन फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, कौन सा? गोडावण। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न नंबर दो है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित है? यानी दोस्तों बताना है कि इनमें से कौन सा जोड़ा सही है। ऑप्शन है आपके पास में बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में स्थित है। तो दोस्तों यहाँ पे बताना है कहाँ है स्थित। नेक्स्ट ऑप्शन है भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण कहाँ स्थित है? कोलकाता में स्थित है। नेक्स्ट ऑप्शन है भारतीय वन्य जीव संस्थान कहाँ? कोयम्बटूर में स्थित है। डी ऑप्शन है राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान जोधपुर में स्थित है। तो दोस्तों आपको बता दें यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा, भारतीय वनस्पति संरक्षण कहाँ स्थित है? तो ये कोलकाता में स्थित है। प्रश्न नंबर तीन है 123। तो दोस्तों यह है निम्नलिखित में से कौन सा नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत नहीं है? तो दोस्तों ऑप्शन है आपके पास में जीवाश्म ईंधन, जल विद्युत, पवन ऊर्जा और सौर ऊर्जा। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन आपका फर्स्ट सही हो जाएगा, जीवाश्म ईंधन। तो दोस्तों ये नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत नहीं है, जबकि जल विद्युत, पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा ये नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत हैं। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 124 है, परितंत्र शब्द का गठन किसने किया था? ऑप्शन है हीकल ने किया था, हमबोल्ट ने किया था, टेंसले ने किया था, ओडम ने किया था। तो दोस्तों यहाँ पे आपका ऑप्शन सी ऑप्शन सही हो जाएगा, टेंसले ने किया था। प्रश्न नंबर 125 है, भारत का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है? ऑप्शन है आपके पास में बेंगलुरु, मैसूर, श्रीनगर, मासिनराम। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, मासिनराम। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 126 है, पर्यावरण के जैविक घटक में सम्मिलित हैं, क्या सम्मिलित है? ऑप्शन है आपके पास में भूमि सम्मिलित है, वायु सम्मिलित है, पौधे सम्मिलित हैं, जल सम्मिलित है। तो दोस्तों यहाँ पे कह रहा है कि कौन सा सम्मिलित है। 126 का आंसर आपका कौन सा सही हो जाएगा? डी और सी ऑप्शन सही हो जाएगा, पौधे हैं जो ये क्या हैं, जैविक घटक में सम्मिलित हैं। प्रश्न नंबर 127 देखते हैं दोस्तों, क्या है मिनी माता रोग का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? ऑप्शन है सीडी प्रदूषण, एसओ टू प्रदूषण, एचजी प्रदूषण। तो दोस्तों यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा? यहाँ पे आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये क्या होता है, इसमें मिनी माता रोग जो होता है किसकी, पारे एचजी प्रदूषण, यानी दोस्तों क्या होता है, पारा के कारण होता है, जबकि इटाई इटाई रोग का कारण कैंडियम सीडी प्रदूषण होता है। प्रश्न नंबर 128 देखते हैं। तो दोस्तों निम्नलिखित में से अपच्छेदित शिक्षण सामग्री कौन सी है? ऑप्शन आपके ये रहे, फिल्म स्ट्रिप चार्ट, चित्र विस्तारक यंत्र, डी ऑप्शन है स्लाइड। तो दोस्तों कौन सा 128 प्रश्न का बी ऑप्शन सही हो जाएगा, चार्ट। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, 129 नंबर का प्रश्न क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि पर्यावरण संरक्षण से संबंधित नहीं है? ऑप्शन आपके पास में है वनमो वनोन्मूल वनोन वनोन्मूलन, प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण, वृहद पौधारोपण, जलाशयों की सफाई। दोस्तों यहाँ पे आपका पूछ रहा है कि इनमें से नहीं है, तो दोस्तों ये ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न नंबर 130 है, पर्यावरण शिक्षा में सामूहिक चर्चा से संबंधित शिक्षण विधि कौन सी है? इसमें पूछ रहा है कि कौन सी है। ऑप्शन है भूमिका निर्वाह, व्याख्यान, वर्णन, विचार गोष्ठी। दोस्तों इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, विचार गोष्ठी। प्रश्न नंबर 131 देखते हैं, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन सीसीई का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? ऑप्शन आपके पास में है, विद्यालय में उपस्थित के समय बालक के प्रत्येक पहलू का मूल्यांकन करना, विद्यालय में उपस्थित के समय बालक की रुचि का मूल्यांकन करना, सी ऑप्शन है विद्यालय में उपस्थित के समय बालक के ज्ञान एवं बोध का मूल्यांकन करना, और डी ऑप्शन है विद्यालय में उपस्थित के समय बालक के कौशलों का मूल्यांकन करना। तो दोस्तों 131 का प्रश्न ए सही हो जाएगा विकल्प। नेक्स्ट है प्रश्न 132, आईईईपी का फुल फॉर्म क्या होगा? ऑप्शन है international environment education project, B option है international environment education programme, C option है Indian environment education project, D option है इंडियन एनवायरमेंटल एजुकेशन प्रोग्राम। तो दोस्तों 132 का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं प्रश्न नंबर 133 का, पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के दौरान विद्यार्थियों की शैक्षिक उपलब्धियों को देखने के लिए निम्नलिखित में से किस आकलन सूचक का प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए? तो दोस्तों यहाँ पे पूछ रहा है कि नहीं किया जाना चाहिए। ऑप्शन है आपके पास में अवलोकन करना, चर्चा करना, प्रयोग करना, उपचारात्मक शिक्षण करना। तो दोस्तों 133 का डी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपचार उपचारात्मक शिक्षण करना।
नेक्स्ट है 134 है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता अच्छे शिक्षण की नहीं है? ऑप्शन है आपके पास, ऑप्शन है अच्छा शिक्षण क्रिया आधारित होता है, बी है अच्छा शिक्षण लोकतांत्रिक होता है, अच्छा शिक्षण मूल्य आधारित नहीं होता है, और डी ऑप्शन है अच्छा शिक्षण सुव्यवस्थित निश्चित उद्देश्य युक्त होता है। तो दोस्तों 134 का सी ऑप्शन सही हो जाएगा, अच्छा शिक्षण मूल्य आधारित नहीं होता है। यहाँ पे दोस्तों पूछा गया था शिक्षण नहीं है, ये दोस्तों हमें देख कर करना होता है कि नहीं है कि है। दोस्तों 135 प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प पर्यावरण अध्ययन की विषय वस्तु में सम्मिलित नहीं किया जाता है? ऑप्शन है वन संरक्षण, राजनीतिक संरक्षण, जल संरक्षण, मृदा संरक्षण। तो दोस्तों यहाँ पे आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, राजनीतिक संरक्षण। प्रश्न नंबर 136 है, निम्नलिखित में से कौन सा नियम अधिगम के प्रयास व त्रुटि सिद्धांत से संबंधित नहीं है? दोस्तों यहाँ भी पूछा जा रहा है कि नहीं है, कौन सा नहीं है? पुनर्बलन का नियम, तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन हमारा फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, कौन सा? पुनर्बलन का नियम। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में बाल श्रम को प्रतिबंधित करने के लिए बाल श्रम निषेध एवं विनयमन अधिनियम किस वर्ष में पारित किया गया? ऑप्शन है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हो सकता है कि कभी कभार क्या होता है रिपीटेड प्रश्न भी पूछ लिए जाते हैं। ऑप्शन है 1938, 1988, 1986, 2017। 137 का कौन सा ऑप्शन दोस्तों सही हो जाएगा? यहाँ पे सी ऑप्शन आपका सही होता है एक सौ उन्नीस सौ छियासी में। नेक्स्ट प्रश्न है 138 का है दोस्तों, ये दोस्तों कई बार आपके रीटेड में पूछा जा चुका है। तो प्रश्न है, भारत में लड़कियों व लड़कों के विवाह की न्यूनतम कानूनी आयु क्या है? दोस्तों यहाँ पे कंफ्यूजन वाला कि ये होता है कि कभी कभार हम लोग देखते हैं कि बहुत सरल प्रश्न है, गलत करके चले आते हैं। क्यों? यहाँ पे देखना है कि पहले लड़कियों, लड़का दिया है या लड़की दिया है। अगर यहाँ पे लड़कियाँ दिया लड़कियाँ हैं या लड़की दी हुई है तो उसकी आयु क्या निर्धारित है? तो दोस्तों लड़की के लिए 18 वर्ष और लड़के के लिए 21 वर्ष कानूनी रूप से निर्धारित है। तो दोस्तों यहाँ पे उस हिसाब से अब देखना है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन बी ऑप्शन सही हो जाएगा, 18 वर्ष एवं 21 वर्ष। प्रश्न नंबर एक सौ उनतालीस है, राजस्थान की वस्त्र नगरी का क्या नाम है? ऑप्शन है आपके पास में उदयपुर, जयपुर, उदयपुर, अजमेर, सीकर, भीलवाड़ा। तो दोस्तों यहाँ पे आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, भीलवाड़ा। तो दोस्तों ये भीलवाड़ा वस्त्र नगरी के नाम से जाना जाता है। 140 प्रश्न है, नशीली दवाओं की लत को नियंत्रित करने हेतु आमतौर पर प्रयुक्त की जाने वाली औषधि का क्या नाम है? ऑप्शन है आपके पास में फॉलिक अम्ल, कोकीन, स्कार्बिक अम्ल और डी ऑप्शन है पेथिडीन। तो दोस्तों 140 का प्रश्न डी सही हो जाएगा, ऑप्शन पैथोडीन। तो दोस्तों प्रश्न नंबर 141 है, निम्नलिखित में से कौन सा 100% खुले में शौच मुक्त ओडीएफ राज्य है? बहुत ही दोस्तों इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आंध्र प्रदेश, असम, केरल, तमिलनाडु। तो दोस्तों यहाँ पे आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, केरल। नेक्स्ट प्रश्न है 142 नंबर का, राज राजस्थान में राज्यसभा सांसदों की कुल संख्या कितनी है? ऑप्शन है आपके पास में 10, 25, 35, 20। तो दोस्तों यहाँ पे आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, 10 है। प्रश्न नंबर 143 की बात करते हैं, लायलान का आविष्कार किसने किया था? ऑप्शन है आप, आपके पास में मेलिस, केल्विन, वालिस, के, Carothers, Robins Hill, Peter Michel. 143 का आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, वालिस केरिथॉल। तो दोस्तों प्रश्न नंबर 144 बात करते हैं। 144 निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान से संबंधित नहीं है? कौन सा दोस्तों मेले के यहाँ पर वर्णन दिया गया है, कौन सा राजस्थान से संबंधित नहीं है? वाडेश्वर मेला, पुष्कर मेला, खेजड़ली मेला और माघ मेला। तो दोस्तों यहाँ पे माघ मेला जो है राजस्थान से संबंधित नहीं है, संबंधित नहीं है, ये संबंधित है किससे? ये संबंधित है उत्तर प्रदेश से। 145 प्रश्न है, नंबर प्रश्न है, भारत में प्रथम रेलगाड़ी की शुरुआत कब हुई थी? तो दोस्तों 1920, 1856, 1853, 1959। तो दोस्तों इसकी शुरुआत हुई थी अठारह सौ तिरपन से। कहाँ से कहाँ तक हुई थी? मुंबई से थाने थाना के बीच में हुई चली हुई चली थी, जिसकी लंबाई दोस्तों 34 किलोमीटर थी। नेक्स्ट प्रश्न है 146 नंबर का, पीसी कल्चर क्या है? दोस्तों ऑप्शन है आपके पास में मधुमक्खी पालन, बी ऑप्शन है मछली पालन, सी ऑप्शन है मुर्गी पालन। तो दोस्तों यहाँ पे पूछा जा रहा है पीसी कल्चर, तो दोस्तों यहाँ पे पीसी कल्चर हो जाएगा मछली पालन से, जबकि मधुमक्खी पालन संबंधित है एपीकल्चर से और मुर्गी पालन संबंधित है पोल्ट्री से। नेक्स्ट प्रश्न है 147 का, झामर कोट कोटड़ा खान प्रसिद्ध है किस लिए? तांबा के लिए प्रसिद्ध है, रॉक फास्फेट के लिए प्रसिद्ध है, जिंक के लिए प्रसिद्ध है, यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है। तो दोस्तों ये प्रसिद्ध है रॉक फास्फेट के लिए। तो दोस्तों ये रॉक फास्फेट के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट प्रश्न है 148 नंबर का, निम्नलिखित में से कौन सा रोग संक्रामक होता है? ऑप्शन है आपके पास में मधुमेह, हृदयघात, उच्च रक्तचाप और डिप्थीरिया। 148 नंबर प्रश्न का ऑप्शन डी सही हो जाएगा, डिप्थीरिया। नेक्स्ट प्रश्न नंबर एक सौ उनचास की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा परीक्षण एचआईवी से प्रत्यक्ष संबंधित है? ऑप्शन है विडाल, नेक्स्ट ऑप्शन है एमपी, ईएसआर और डी ऑप्शन है एलिसा। तो दोस्तों ये यहाँ पे आपका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? एक सौ उनचास का डी ऑप्शन सही हो जाएगा, एलिसा से दोस्तों ये संबंधित है। नेक्स्ट आज का अंतिम प्रश्न 150 की बात करते हैं, भारत में पल्स पोलियो टीकाकरण कार्यक्रम कब आरंभ किया गया? ऑप्शन है आपके पास में उन्नीस सौ पचासी, दो हज़ार पाँच, उन्नीस सौ पचानवे, उन्नीस सौ नब्बे। तो दोस्तों भारत में पल्स पोलियो टीकाकरण कार्यक्रम उन्नीस सौ पचानवे से प्रारंभ किया गया था। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा अपने सुझाव कमेंट के माध्यम से बताइए। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए और ये वीडियो अपने साथियों को शेयर करिए। तो फिर मिलते हैं दोस्तों, वीडियो शुरू से अंत तक देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।